आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे pharmaceutical chemistry chapter one physical chemistry के एमसीक्यू, जिसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस कवर किए जाएंगे। एमसीक्यू कवर किए जाएंगे from question number 11 to question number 20 with complete explanation. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्तुति, LEARNING PHARMACY चैनल पे आपका स्वागत है। LEARNING PHARMACY चैनल पे आपको मिलेंगे एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट वीडियोस जो कि फार्मेसी फील्ड से रिलेटेड हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बहुत से लोगों को इसका बेनिफिट हो पाए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपका सपोर्ट हमारे साथ यूं ही बना रहे। क्लिक कीजिए चैनल पर दिए हुए बेल आइकन पे ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें उसके रिगार्डिंग आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और आप उस वीडियो को ईजिली देख पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का session. So the question number 11 is, equal volume of all the gases at the same temperature and pressure contain equal number of molecules is a statement of, ये जो statement है ये किस law के अंदर आती है? ऑप्शन ए है Avogadro law, B combined gas law, C Boyle's law और डी Charles Law. तो आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए एवोगेड्रो लॉ के अंदर आती है ये स्टेटमेंट। तो सबसे पहले देख लेते हैं स्टेटमेंट के बारे में। देखिए ये क्या बोल रहा है कि इक्वल वॉल्यूम जो होते हैं ऑल द गैसेस के सेम टेम्परेचर और प्रेशर पे इक्वल मॉलिक्यूल्स कंटेन करते हैं। जैसे देखिए ये तीन गैसेस हैं, आर्गन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन। तो इनके इक्वल वॉल्यूम जो है, देखिए इक्वल वॉल्यूम है तीनों के, एट कांस्टेंट टेम्परेचर और कांस्टेंट प्रेशर पे इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं इनमें। तो ये वाली स्टेटमेंट एवोगेड्रो लॉ के अंदर आती है जो यहाँ आपको एक्सप्लेन भी करी गई है। देन Combined gas Law क्या होता है? Combined gas Law जो Boyle's Law, Charles Law and Gay Lussac law को आपस में मिलाया जाता है तो हमारा बनता है Combined gas Law, जिसका फॉर्मूला है P, P V by T is equal to K, pressure volume divided by temperature is equal to constant. तो ये जो है ये, ये फॉर्म, ये जो इसके एक्सप्रेशंस हैं इनको भी आप याद कर लीजिए, ये भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे आने वाले एग्जाम्स के लिए। देन अगर हम यही एक्सप्लेन किया गया है कि गैस लॉ क्या होता है, Combined gas Law जब Boyle's, Charles and Gay Lussac law को एक साथ मिलाया जाता है तो बनता है। Boyle's Law क्या कहता है कि when the temperature is kept constant the relationship between volume and pressure is inversely proportional. जैसे हमने देखा P V is equal to K, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रखा जाए तो प्रेशर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वॉल्यूम के, अगर प्रेशर ज़्यादा है तो वॉल्यूम कम हो गया and vice versa. Then Charles law क्या कहता है, ये डिस्क्राइब करता है कि गैसेस जो है वो कैसे एक्सपेंड होती हैं। Charle's Law में क्या डिस्क्राइब किया जाता है कि गैसेस कैसे एक्सपेंड होती हैं जब गैसेस को हीट किया जाता है। So this is all about this question. Now mixing of two और मोर गैसेस इज, मिक्सिंग जो होती है दो या उससे ज़्यादा गैसेस की वो किस तरह की प्रोसेस होती है? ऑप्शन ए Spontaneous process होती है, option B non spontaneous, option C reversible या डी नन ऑफ दिस। तो आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए Spontaneous process होती है। स्पॉन्टेनियस का मतलब क्या होता है कि एक सडन रिएक्शन होता है जिसको किसी एक्सटर्नल स्टिमुलस की जरूरत नहीं होती, ये अपने आप ही रिएक्शन हो जाता है। जैसे देखिए हमने क्या किया कि एक कंटेनर में गैस को रखा, एक पार्टीशन से उसको हमने सेपरेट किया, बट जब हमने ये पार्टीशन को रिमूव किया तो गैस जो है वो अपने आप ही ये कंटेनर में एक्सपेंड हो गई। तो इस ये जो प्रोसेस होती है इसको हम डिफ्यूजन भी कहते हैं, gradual mixing of two और more gas due to the spontaneous रैंडम मोशन की वजह से जो रैंडम मिक्सिंग हो जाती है, यहाँ पर एक गैस प्रेजेंट थी, यहाँ दूसरी प्रेजेंट थी, पार्टीशन हमने हटाया तो दोनों की रैंडम मिक्सिंग हो गई, अपने आप ही मिक्सिंग हो गई। देन इफ्यूजन क्या होती है कि अगर इसी तरह की गैस को हमने इसमें रखा एंड गैस जो पार्टीशन है उसमें हमने एक टाइनी ओपनिंग क्रिएट कर दी, तो ये गैस जो है ये क्या करेगी, ये टाइनी ओपनिंग के थ्रू पास होने लगेगी, इस पार्टीशन में से जो टाइनी ओपनिंग है उसके थ्रू ये पास होने लगेगी। तो इस प्रोसेस को हम इफ्यूजन कहते हैं। दोनों प्रोसेसेस आपको यहाँ पर एक्सप्लेन भी की गई हैं। इफ्यूजन क्या होता है? Process in which molecule of gas in the container randomly pass through the tiny opening in the container. So next, then the free gas function that is Gibbs free energy is defined as, option है G is equal to H minus TS, G is equal to H plus TS, G is equal to TS minus H या option D none of this. तो आंसर इस क्वेश्चन का option A, G is equal to H minus TS। इसमें जो H है ये है एंथैल्पी और इसकी यूनिट होती है जूल्स, एंथैल्पी की यूनिट होती है एंड एसआई यूनिट होती है। देन टी जो है टेम्परेचर है, एसआई यूनिट है केल्विन एंड एस जो है वो हमारी एंट्रोपी है जिसकी यूनिट जो है वो जूल्स पर केल्विन होती है। एंट्रोपी जो है हम वो हम आपको पहले ही एक्सप्लेन कर चुके हैं। ये डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस कितनी है सिस्टम में वो डिफाइन करता है। जैसे गैसेस जो होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा रैंडमनेस होती है, मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से बहुत अपार्ट होते हैं, ईजिली फ्लो कर सकते हैं, और उस और बिल्कुल उल्टा होता है सॉलिड के केस में जहाँ पर मॉलिक्यूल एक दूसरे से बहुत क्लोजली अटैच होते हैं, रैंडमनेस कम होती है। देन अब हम देख लेते हैं जी को, ये जो गिब्स फ्री एनर्जी है इसको यूज़ क्यों किया जाता है। इसको यूज़ किया जाता है कैलकुलेट करने के लिए जो मैक्सिमम रिवर्सिबल वर्क किया जाता है किसी भी थर्मोडायनामिक सिस्टम के द्वारा कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर पे। जो कांस्टेंट टेम्परेचर है उसको हम आइसोथर्मल कहते हैं एंड कांस्टेंट प्रेशर को आइसोबैरिक कहा जाता है। तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वर्क कितना करता है कोई भी सिस्टम कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे, उसको हम वो कैलकुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है गिब्स फ्री एनर्जी को। देन थर्मोडायनामिक सिस्टम क्या होते हैं, ये एक, एक थर्मोडायनामिक सिस्टम तीन तरह के सिस्टम होते हैं, जैसे OPEN SYSTEM होता है, close system and isolated system. Open system में क्या होता है, एग्जाम्पल आप देख लीजिए, जैसे पानी जो है उसको उबाला जाता है, जब बॉईल किया जाता है उसको पानी को, तो एनर्जी भी रिलीज होती है, मैटर भी वाटर वेपर्स के फॉर्म में उसका मास जो है वो भी लॉस होता है। तो दोनों ही तरफ से mass as well as energy loss हो रही है, तो उसी सिस्टम को हम OPEN SYSTEM कहते हैं। CLOSED SYSTEM में क्या है कि उसी बॉइलिंग वाटर जो है उसको अगर हमने ऊपर से कवर कर दिया तो एनर्जी तो लॉस होती है बट मास लॉस नहीं होता, बिकॉज वाटर वेपर पहले ऊपर जाते हैं देन फिर ड्रॉप होकर नीचे भी आ जाते हैं, तो किसी तरह का मास लॉस नहीं हो रहा बट एनर्जी लॉस होती है। थर्ड में आइसोलेटेड सिस्टम में क्या किया जाता है कि उसी जो कंटेनर है उसको किसी ऐसी जगह पे रख दिया गया है जहाँ पर कोई भी exchange of energy as well as mass नहीं हो रहा, जैसे उसको इंसुलेट कंडीशन जो है उनमें रख दिया गया है। तो ये तीन तरह के सिस्टम्स होते हैं जिनको कहा जाता है थर्मोडायनामिक सिस्टम। एंथैल्पी क्या होती है, थर्मोडायनामिक क्वांटिटी होती है जो कि total heat of the system जो है उसको डिफाइन करती है। इसका फॉर्मूला होता है एंथैल्पी का E प्लस पी वी, जिसमें E जो है ये total internal energy of the system है एंड P जो है वो pressure and V is the volume of the system. So next, Then for the first order reaction the rate constant K has a unit. Rate constant K की क्या यूनिट होती है first order reaction में? ऑप्शन ए है 1 by mole, option B 1 by mole by litre, option C 1 by second या option D time into mole per litre. So answer है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 1 पर सेकेंड होती है जो रेट कांस्टेंट होती है उसकी यूनिट first order reaction के लिए। देखिए यहाँ कुछ ये जो ऑर्डर्स ऑफ रिएक्शन लिखे गए हैं, zero order reaction, first order, second order and third order, और इन सब के जो यूनिट्स हैं कांस्टेंट के वो भी लिखे गए हैं। ये सब आप मेमोराइज कर लें, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ऑप्शंस में। कोई भी इसमें से आपसे पूछ लिया जा सकता है कि रेट कांस्टेंट क्या है सेकंड ऑर्डर रिएक्शन का या थर्ड ऑर्डर रिएक्शन का। अब देखिए क्या होता है, first order reaction ऐसे रिएक्शन होते हैं जहां पर कंसंट्रेशन जो है ओनली वन रिएक्टेंट की हम कंसिडर करते हैं। ये यूनिमोलिकुलर रिएक्शन होते हैं, जैसे सिर्फ एक ही रिएक्टेंट रिएक्ट करता है और प्रोडक्ट फॉर्मेशन कर देता है, तो रेट जो है वो उसको डिफाइन किया जाता है K and concentration of only one reactant. जितने भी हमारे बॉडी में जो प्रोसेस होती हैं एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, एलिमिनेशन, वो सारे ही फॉलो करती हैं first order kinetics. Now thermodynamics is applicable for, thermodynamics किसके लिए एप्लीकेबल होती है? ऑप्शन है मैक्रोस्कोपिक सिस्टम्स के लिए, ऑप्शन बी माइक्रोस्कोपिक सिस्टम्स के लिए, ऑप्शन सी हेट्रोजेनस सिस्टम के लिए, ऑप्शन डी होमोजेनस सिस्टम के लिए। तो आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए मैक्रोस्कोपिक सिस्टम के लिए एप्लीकेबल होती है Thermodynamics. Thermodynamics क्या होती है? एक ब्रांच होती है फिजिकल साइंस की जो डील करती है कि रिलेशनशिप क्या है between heat and different forms of energy जो हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल, केमिकल, मैकेनिकल, उनके बीच में रिलेशनशिप क्या है, उससे डील करने वाली जो ब्रांच है फिजिकल साइंस की उसको हम Thermodynamics कहते हैं। देन मैक्रोस्कोपिक सिस्टम क्या होते हैं? ये एक ऐसे सिस्टम होते हैं जिसमें जो भी कुछ होता है, जो भी ये लार्ज क्वांटिटी को कंसर की, कंसिडर किया जाता है, जिसमें जो भी कुछ होता है इन सिस्टम में वो हमारी सेंसेस के द्वारा नोटिस कर लिया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल देखते हैं कि जैसे कोई कार मूव हो रही है तो इसकी मूवमेंट जो है वो हम अपनी सेंसेस से इसको नोटिस कर सकते हैं कि इसकी मूवमेंट हो रही है। उल्टा होता है माइक्रोस्कोपिक सिस्टम में, इसमें जो भी कुछ होता है वो हमारी नेकेड आईज से या हमारी सेंसेस के द्वारा नोटिस नहीं किया जा सकता। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं कि जो इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं एयर में, उनको हम अपनी नेकेड आईज से नोटिस नहीं कर सकते या हम अपनी सेंसेस से नोटिस नहीं कर सकते, तो उन उन तरह के सिस्टम जो होते हैं उनको माइक्रोस्कोपिक सिस्टम कहा जाता है। देन हेट्रोजेनस सिस्टम क्या होते हैं? ये एक मिक्सचर होता है जिसमें कॉम्पोजिशन जो होती है उनकी यूनिफॉर्म नहीं होती। जैसे देखिए ये एक तरह के पार्टिकल्स हैं, दूसरी तरह के पार्टिकल्स हैं, ये, ये ना तो नंबर में इक्वल हैं और ना ही इनकी अरेंजमेंट में ये सिमिलर हैं। तो इन तरह के सिस्टम को हेट्रोजेनस सिस्टम कहा जाता है जिनके कॉम्पोजिशन यूनिफॉर्म नहीं होती। दूसरी तरफ होमोजेनस मिक्सचर क्या होते हैं, जिनकी कॉम्पोजिशन जो है वो बिल्कुल सेम, सेम होती है। अगर ये देखिए ये इनकी अरेंजमेंट भी सेम है एंड जो अलग-अलग प्रेजेंट तो हैं अलग-अलग इसमें मॉलिक्यूल्स, बट ये जो है सेम नंबर में प्रेजेंट है, तो सेम कॉम्पोजिशन होती है होमोजेनस में एंड डिफरेंट कॉम्पोजिशन होती है हेट्रोजेनस मिक्सचर की।
So a system in which no thermal energy pass into or out of the system is called. Option है Reversible system कहा जाता है, ऑप्शन बी OPEN SYSTEM कहा जाता है, ऑप्शन सी CLOSED SYSTEM या ऑप्शन डी Adiabatic system. ऐसे सिस्टम को क्या कहा जाता है जिसमें कोई भी थर्मल एनर्जी पासेज नहीं होता सिस्टम के अंदर या बाहर? तो आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी Adiabatic system कहा जाता है। देखिए ये चारों तरह के सिस्टम जो अभी हमने आपको बताए थे, OPEN SYSTEM भी बताया था आपको जिसमें mass as well as energy जो है उसका एक्सचेंज होता है सराउंडिंग से, CLOSED SYSTEM जिसमें सिर्फ एनर्जी जो है उसका एक्सचेंज होता है सराउंडिंग से, आइसोलेटेड सिस्टम में क्या किया जाता है कि वो सिस्टम जो है उसको पूरी तरह इंसुलेट कर दिया जाता है जिससे कि किसी भी तरह का एक्सचेंज ना हो। तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है, Adiabatic system और आइसोलेटेड सिस्टम अलग हैं। आइसोलेटेड सिस्टम में सिस्टम को पूरी तरह से आइसोलेट कर दिया जाता है, जो सराउंडिंग है उससे इंसुलेटेड कंडीशंस में रखा जाता है। बट Adiabatic system क्या होता है कि उस जगह रहते हुए, सराउंडिंग में रहते हुए क्या होता है कि किसी भी तरह का थर्मल एनर्जी पासेज नहीं होता सिस्टम के इनटू और आउट। बट क्या होता है Adiabatic system में कि एनर्जी ट्रांसफर होती है सराउंडिंग में only in a form of work. Work की फॉर्म में एनर्जी जो है उसका ट्रांसफर होता है। जैसे एग्जाम्पल समझ लेते हैं, इंजन वर्किंग में क्या होता है कि जो इंजन का जो सिलेंडर होता है उसमें गैस होती है, जब उसको कंप्रेस किया जाता है तो वो गैस जो है देन इंजन को वर्क जो है वो प्रोवाइड करती है जिससे कि इंजन की मूवमेंट होती है। तो एनर्जी जो है वो किसी और फॉर्म में नहीं ट्रांसफ़र होती, बट सिर्फ और सिर्फ वर्क डन की फॉर्म में एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है। एग्जाम्पल ले सकते हैं इंजन जो है उसकी movement. Then adiabatic process, then reversible process क्या होता है, ओपन एंड CLOSED SYSTEM आपको पहले एक्सप्लेन कर दिया गया है। Reversible system क्या होता है कि जिसकी डायरेक्शन हम रिवर्स कर सकते हैं अगर हम कुछ चेंजेस ले आएँ उसके सराउंडिंग में। अगर एग्जांपल ले सकते हैं जैसे रिवर्सिबल रिएक्शंस होते हैं, जैसे दो प्रोडक्ट जो है, दो रिएक्टेंट जो है वो रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाए, फिर प्रोडक्ट भी सिमिलरली रिएक्ट कर सकते हैं और वो रिएक्टेंट बना सकते हैं। बट Reversible system में क्या होता है कि किसी भी तरह की एंट्रोपी चेंज नहीं कराई जाती है, मीन्स किसी भी तरह का जो उसकी फॉर्म है सिस्टम की उसमें कोई चेंजेस नहीं आता। अगर एक जो है एक सिस्टम दूसरे उसमें अपनी फॉर्म में चेंज हो, अगर जैसे ए प्लस बी जो है वो सी प्लस डी में चेंज हुए तो इनकी फॉर्म्स जो है वो सेम रहेगी। अगर सॉलिड है तो सॉलिड रहेंगे, लिक्विड है तो लिक्विड, गैस है तो गैस, बट क्या होते हैं कि रिवर्सिबल होती हैं, एक से दूसरा ये बन सकता है एंड देन रिवर्स होके ये फिर से अपनी ओरिजिनल फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है। So next, then an alpha particle is, alpha particle क्या होता है? ऑप्शन ए है 2 प्रोटॉन्स एंड 2 न्यूट्रॉन्स होते हैं, option B 1 proton 1 neutron, option C an electron and option D an x-ray emission. तो आंसर है इस क्वेश्चन का option A 2 protons and 2 neutrons होते हैं। देखिए ये जो है अल्फा पार्टिकल जो है ये हीलियम का न्यूक्लियस होता है, 2 प्रोटॉन्स एंड 2 न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है। इस यही आपको एक्सप्लेन किया गया, हीलियम का न्यूक्लियस होता है। अल्फा पार्टिकल जो है वो कुछ ही इंचेस तक चल सकता है एयर में और फिर वो इजीली स्टॉप करवाया जा सकता है बाय किसी भी शीट ऑफ पेपर से। So next, Then in a Geiger Muller counter one count is directly due to, एक गीगर मुलर काउंटर एक एपरेटस होता है जिसमें एक काउंट जो है वो किस वजह से होता है। ऑप्शन ए है मैनी इलेक्ट्रॉन एंड आयंस की वजह से, ऑप्शन बी है अ प्राइमरी इलेक्ट्रॉन की वजह से, ऑप्शन सी है a secondary electron and option D a beta particle. तो आंसर है इस क्वेश्चन का option A many electrons and ions की वजह से होता है जो वन काउंट होता है इसका वो। देखिए गीगर मुलर काउंटर क्या होता है, ये एक इस तरह का एपरेटस होता है जिसको यूज़ किया जाता है डिटेक्ट करने के लिए और मेज़र करने के लिए हर तरह की रेडिएशन जो होती हैं उनको, जैसे अल्फा बीटा गामा हर तरह की रेडिएशन जो है वो डिटेक्ट कर, करी जाती हैं इस एपरेटस के थ्रू। इसमें क्या होता है कि रेडिएशन जो है उनका वो यहाँ से एंटर करती हैं और एंटर करते ही वो आयनाइज्ड हो जाती हैं। आयनाइज्ड मीन्स आयंस की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती हैं एंड देन ये आयनाइज्ड फॉर्म जो है ये देन डिटेक्ट कर लिए जाते हैं इस एपरेटस के द्वारा। दो इले-, दो इलेक्ट्रॉड प्रेजेंट होते हैं, एनोड एंड कैथोड प्रेजेंट होते हैं एंड देन इनकी मूवमेंट जो है उसके कारण इनकी, इनको रिकॉर्ड कर लिया जाता है एंड मेजर कर लिया जाता है इनकी मूवमेंट को, हर तरह की रेडिएशंस को। देन एप्लीकेशन कहाँ कहाँ होती है, गीगर मुलर काउंटर कहाँ कहाँ यूज़ किए जाते हैं, रेडियोलॉजिकल प्रोटेक्शंस में यूज़ किए जाते हैं, एक्सपेरिमेंटल फिजिक्स में यूज़ किए जाते हैं, न्यूक्लियर इंडस्ट्री में यूज़ किए जाते हैं। So next, so the following is an example of extensive property. इसमें से कौन-कौन है जो कि एग्जाम्पल है extensive property के? P mass, Q pressure, R है टेम्परेचर एंड S वॉल्यूम। तो ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन ए है P N Q, option B P N R, option C Q N R and option D P N S. तो आंसर है इस क्वेश्चन का option D P N S, mass and volume जो है वो एग्जाम्पल है हमारे किसके, extensive property के। देखिए ये दिया भी हुआ है आपको यहाँ पर। intensive property क्या होती है, जो डिपेंड नहीं करती अमाउंट ऑफ द सब्सटेंस, किसी सब्सटेंस कितना अमाउंट में प्रेजेंट है वो उस पर डिपेंड नहीं करती। जैसे कलर है किसी सब्सटेंस का वो प्रेजेंट नहीं करेगा कि कितना अमाउंट है उसका, टेस्ट नहीं डिपेंड करता उसके अमाउंट पे, melting point, boiling point, density, lustre and hardness. तो ये सारी चीज़ें हैं जो intensive property हैं जो किसी भी तरह की उसके अमाउंट पे डिपेंड नहीं करती है। देन extensive property जो उनके अमाउंट पे डिपेंड करती है, जैसे मास, वॉल्यूम, लेंथ, शेप, ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि अमाउंट ऑफ द मैटर जो है उस पर डिपेंड करती हैं। तो यही आपको एक्सप्लेन किया गया है, extensive property डिपेंड करती हैं size and amount of matter पे एंड intensive property नहीं डिपेंड करती साइज एंड अमाउंट पे। So next, now last question है हमारा, following are the examples of endothermic process except one. इनमें से कौन एक है जो कि endothermic process का एग्जाम्पल नहीं है? ऑप्शन ए है mixing of water with calcium chloride, option B melting of solid salts, option C evaporation of water and option D producing sugar by photosynthesis. तो आंसर है इस क्वेश्चन का option A mixing of water by with calcium chloride नहीं है एग्जाम्पल endothermic process. क्या क्या होती है endothermic and exothermic process? Endothermic process होती है जहां पर सिस्टम जो है वो एब्जॉर्ब करता है हीट फ्रॉम द सराउंडिंग। जैसे देखिए रिएक्टेंट हैं, इन्होंने एब्जॉर्ब की heat from the surrounding and product formation कर दिया। तो वहीं exothermic process क्या होती है, जहां पर सिस्टम जो है या रिएक्शन जो है वो रिलीज करता है एनर्जी अपनी सराउंडिंग में, एंड देन जैसे इसमें देखिए कि रिएक्टेंट ने रिलीज करी एनर्जी सराउंडिंग में एंड देन प्रोडक्ट की फॉर्मेशन हो गई है।
जो यूजुअली क्या होता है, यूजुअली तो exothermic process जो होती है उसमें जो हीट, जो एनर्जी रिलीज होती है ना फॉर्म ऑफ हीट होती है, बट समटाइम लाइट की फॉर्म में भी होती है एनर्जी रिलीज, जैसे spark and flame. Sometime electricity की फॉर्म में भी होती है, जैसे बैटरी का एग्जांपल ले सकते हैं आप। एंड समटाइम साउंड की फॉर्म में भी एनर्जी जो है रिलीज होती है exothermic process में, जैसे जब कहीं एक्सप्लोजन होता है तो उसको, उसका हमें साउंड जो है वो सुनाई देता है। सो, ये थी exothermic process. Endothermic process के एग्जाम्पल आपको दिए ही हुए हैं, जैसे मेल्टिंग ऑफ सॉलिड स्टेट, जिसमें क्या होती है कि सिस्टम एब्जॉर्ब करता है energy from the surrounding, evaporation of water में भी ऐसा होता है, and producing, producing sugar by photosynthesis में भी ऐसा होता है। So that's all. So thanks for watching. इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे PHARMACEUTICAL CHEMISTRY चैप्टर 2 ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के MCQ। MCQ कवर किए जाएंगे फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 21 टू 30। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हिट कीजिए नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पे, ताकि आपको फार्मेसी से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहें और आपका सपोर्ट हमारे साथ यूं ही बना रहे। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNING PHARMACY पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।